नमस्कार दोस्तों अपनी पोस्ट में आपका स्वागत है आज हम आपको एक ऐसी बात बताएंगे जो शायद आप नहीं जानते होंगे देश के सबसे अमीर व्यक्ती मुकेश अमबानी एक दिन अपने दफ्तर जाने के लिए मुंबई स्थित घर एंटीला की पारकिंग पहुँचे अपनी पसंदीदा मर्सेडीज कार की चावी निकालने के लिए जेब में हाट डाला तो उन्हें पता चला की चावी तो उनकी जेब में है ही नहीं 27 फ्लोर के पूरे घर में चावी खोजी गई लेकिन चावी नहीं मिली अमबानी दूसरी कार से ओफिस चले गए इसके बाद अमबानी का आयायायम पस आउट जर्नल मैनेजर मर्सेडीज के ओफिस फोन करता है तड़के तीन बजे हेलिकॉप्टर अंटीला के टॉप फ्लोर पर उतरता है उसमें जर्मनी से आया मर्सेडीज का ओफिसर बैठा होता है जो अमबानी के स्टाफ को डुप्लिकेट चावी सौपता है और वापिस जर्मनी चला जाता है कुछ ऐसा है हर घंटे 1.20 करोड रुपे कमाने वाले मुकेश अमबानी की डेली लाइफ का रुतबा 29 करोड रुपे कमाने वाले मुकेश अमबानी का रुतबा इतना है कि विदेश से लोग उनको उनकी गाड़ी की चावी देने आते हैं हाला कि ये सपष्ट नहीं है कि मुकेश अमबानी के पास कितनी कारे हैं लेकिन देश के सबसे अमीर वेक्तिक के घर में 6 फ्लोर हैं जिन पे सिर्फ पार्किंग बनी हुई है जिसमें 20 या 50 नहीं बल्कि 168 कारें रखी जाती है मीडिया में आई कुछ खबरों के अनुसार उनके पास 1500 से ज़्यादा कारें हैं इसलिए उन्होंने इतना वड़ा पार्किंग स्पेस बनवाया है मुकेश अंबानी की प्रमुक कारों में मैक बैक 62, मर्सेडीज S-Class, बेंटली, फ्लाइंग सूपर, रॉल्स रोइस फेंटम और ब्लैक मर्सेडीज SL 500 शामिल है यह कारें शुरक्षा मानकों से भी काफी उच्च तरकी हैं हम आशा करते ही जानकारी आपको रोचक लगी होगी और आप इसे अपने मित्रों के साथ आवशे शेयर करेंगे दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें क्योंकि आपका एक सब्सक्रिप्शन हमारी पेड़ना बढ़ाता है धन्यवाद